तो दोस्तों dream 11 बनाने की रामबाण ट्रिक आज हम आपको देने वाले हैं दोस्तों, जिससे आप हैशटैग नंबर वन रैंक लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तों। तो देखिएगा, किसी भी टीम में दोस्तों जो है 11 प्लेयर, लास्ट में जब टॉस हो जाता है दोस्तों तो 11 प्लेयर होते हैं दोस्तों। आप लोगों को 11 प्लेयर हमने दिखाया, दूसरी टीम के भी 11 प्लेयर होते हैं। ये दूसरी टीम की बात रही। अब यहाँ पर बात ये आती है कि दोस्तों आप किस प्रकार से कैप्टन चुनते हैं, कैसे वाइस कैप्टन चुना जाता है, कैसे dream 11 प्रेडिक्शन किया जाता है, किस तरह से ओपनर का चुनाव करते हैं, कितनी टीम बनाते हैं। दोस्तों एक या दो टीम बनाने वाले, जो पूर्ण सच्चाई है दोस्तों, एक या दो टीम बनाने वाले दोस्तों कहीं हैशटैग नंबर वन रैंक नहीं लाते दोस्तों। जो कम से कम दोस्तों आठ से दस टीम बनाता है वही हैशटैग नंबर वन रैंक लाता है। दोस्तों यहाँ पर बात ये आती है कि हम खिलाड़ियों का चयन कैसे करें। तो सबसे पहले खिलाड़ियों का चयन करने से पहले आपको टॉस देखना पड़ता है। दोस्तों टॉस बहुत ही भूमिका निभाता है दोस्तों। टॉस, कोई भी टीम अगर टॉस विन करती है, टॉस जीतती है और पहले फर्स्ट बैटिंग करती है, फर्स्ट बैटिंग करती है दोस्तों, फर्स्ट बैटिंग करती है, तो इसका मतलब है कि वो दोस्तों बैटिंग पिच है, बैटिंग पिच है। और यह टॉस विन करने के बाद, टॉस जो है विन करने के बाद अगर फर्स्ट में दोस्तों वो बॉलिंग करती है, बॉलिंग करती है, तो इसका मतलब पिच जो है बॉलिंग, बॉलिंग पिच है, पिच जो है बॉलिंग है, बॉलिंग पिच है। तो दोस्तों अब यहाँ पर बात ये आती है जो है कि अब कैसे चुनाव करें। तो दोस्तों विन करने के बाद बैटिंग करती है तो आपको उसी टीम के, उसी टीम के खिलाड़ियों को लेना है दोस्तों, क्योंकि आप क्या करते हैं, आप कम से कम अगर आपको जीतना है तो कम से कम दस टीमें बनाइए दोस्तों। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं दोस्तों, हम लोगों को ये उम्मीद होती है कि आज ये टीम जीतने वाली है, ये टीम जीतने वाली है, तो वहाँ से हम जो है खिलाड़ियों का चुनाव कर लेते हैं। तो वहाँ पर जो जीतने वाली टीम है उसका दोस्तों रेशियो सेवन और जो लॉस करने वाली उसका रेशियो हम फोर लेते हैं।
फोर लेते हैं। अब बात ये आती है दोस्तों, यहाँ पर ये भी देखते हैं दोस्तों कि टॉस जीतने के बाद जो खिलाड़ी पिछली बार मैच में खेले हैं क्या वही खिलाड़ी हैं या कोई नया खिलाड़ी शामिल किया गया है दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर बात आती है या तो वह नया खिलाड़ी आखिर क्यों शामिल किया गया है, इस मुद्दे पर भी चर्चा होने। तो नया खिलाड़ी शामिल होने का भी ये भी रीजन दोस्तों हो सकता है कि उस पिच पर जहां आज मैच होने वाला है वहां उस खिलाड़ी का जो नया खिलाड़ी शामिल किया गया है उस खिलाड़ी का प्रदर्शन या बेस्ट है या वहां पर वो बेस्ट कर सकता है। तो दोस्तों कभी ये चूक ना करें कि उस नए खिलाड़ी को शामिल ना करें। मान लेते हैं दोस्तों हमारी वन टीम जो है दोस्तों ये आज विन करना चाहती, विन करेगी और सेकेंड टीम जो है लॉस करेगी दोस्तों, ये लॉस करने वाली। तो यहाँ से हम जो है सेवन प्लेयर को लेते हैं। तो सबसे पहले तो जो अच्छे प्लेयर हैं आप उनका चुनाव कर लेते हैं। मान लीजिए थ्री प्लेयर आपके बहुत ही अच्छे हैं, यहाँ पर उसका चुनाव कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों क्या करते हैं, इसके बाद ये करते हैं, इसके बाद हम यहीं से जो है थ्री बॉलर का चुनाव कर लेते हैं दोस्तों, थ्री बॉलर का चुनाव कर लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, अब यहाँ से बचता है दोस्तों एक प्लेयर। तो एक प्लेयर का सिलेक्शन हम वही करते हैं जो न्यू प्लेयर दोस्तों शामिल किया गया है। न्यू प्लेयर, न्यू प्लेयर जो शामिल किया गया है हम एक परसेंट उसी को लेते हैं, न्यू प्लेयर को। इस प्रकार से एक विन करने वाली टीम से हम सेवन प्लेयर और लॉस करने वाली से फोर प्लेयर लेते हैं। अब बात आती है दोस्तों पर यहाँ ये देखते हैं कि टॉस कौन जीता है दोस्तों। तो टॉस अगर जिसने जीता है तो इसका मतलब बैटिंग पिच है, तो वहाँ पर हमें ओपनर लेना बहुत ही अच्छा है। मानते हैं यहाँ से हमने एक ओपनर ले लिया तो दोस्तों एक ओपनर हमें यहाँ से भी लेना पड़ेगा दोस्तों। तो ये मान लीजिए ओपनर है तो आपको इस ओपनर को भी लेना पड़ेगा, जिससे आपकी टीम बहुत मजबूत हो जाएगी। और दोस्तों इस तरह से एक खिलाड़ी यहाँ से और दूसरी टीम से एक हमने ले लिया विकेट कीपर दोस्तों। तो यहाँ पर हो गए दो खिलाड़ी और इधर से सात खिलाड़ी पहले ले चुके हैं, तो दो बैट्समैन ले लिया दोस्तों। एक दोस्तों यहाँ पर से दोस्तों ले लेते हैं ऑलराउंडर को, ऑल राउंडर को, और एक ले लेते हैं दोस्तों जो है स्पिन बॉलर को। इस प्रकार से दोस्तों टीम बनाते हैं। टीम बनाने के बाद हम मान लीजिए दस टीम बनाए। अगर हम मान लीजिएगा दस टीम बनाते हैं तो वहां पर ये ज़रूर है कि एक या दो टीम, मान लीजिए 10 की 10 टीम बनाए तो ये नहीं कि हैशटैग नंबर वन रैंक ले आएंगे, परंतु दोस्तों ये ज़रूरी है कि आप कम से कम दो टीमों में आप जीत जाएंगे और वो जीत ऐसी होगी कि आपकी जो लॉस है उसको कवर कर देगी। जैसे आपने 10 टीमों में मान लीजिए 50 गुणे दस अर्थात 500 रुपये आपने खर्चा किए, तो और टीम मतलब आपका 50 गुणे आठ अर्थात 400 रुपये आपका लॉस हो गया। परंतु जो लास्ट की दो टीम है दोस्तों, जो लास्ट की दो टीम है, दो टीम दो टीम आपकी विन कर जाएंगी, क्योंकि आप अलग-अलग मिक्सअप करके आपने टीम बनाई, दो टीम आपकी विन कर गई तो जो बैक क्लास है दोस्तों, आपका जो बैक क्लास है वो भी आ जाएगा और आप लॉस है कवर हो जाएगा दोस्तों, कवर हो जाएगा। और आप जो है, आप दोस्तों हैशटैग नंबर वन रैंक भी हासिल कर सकते हैं दोस्तों, हैशटैग नंबर वन रैंक भी दोस्तों हासिल कर सकते हैं, हैशटैग नंबर वन रैंक हासिल कर सकते हैं। और इसके बाद हम ये देखते हैं कि जो है अब किस प्रकार से ये ट्रिक काम करेगी दोस्तों। तो आप लोग जब 10 टीम बनाएंगे तो ऑटोमेटिक दोस्तों ये ट्रिक काम कर जाएगी। और दूसरी बात ये होती है दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन का बहुत बड़ा रोल होता है। तो कैप्टन और सी और वीसी किस प्रकार बनाए, तो आप देख रहे होंगे कि एक टीम को अगर दोस्तों, अगर एक टीम के बैट्समैन को कैप्टन बनाते थे, दूसरे टीम के बॉलर को कभी कैप्टन मत बनाइए, नहीं आप धोखा खा जाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पर पाँच परसेंट रेशियो, पाँच परसेंट जो इसका रेशियो होता है उसे आप कैप्टन बनाइएगा और दिन दहाड़े मैच जीतिएगा दोस्तों। तो इस प्रकार से हम बता रहे हैं आपको। और इस प्रकार से अगर ये हमारी ट्रिक आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें। ये चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हमारा नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। धन्यवाद, नमस्कार, वंदे मातरम। मिलते हैं किसी अन्य इंटरेस्टिंग वीडियो में।